नमस्कार दोस्तों, Pooja designs and stitching में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में प्रिंसेस कट ब्लाउज की फुल कटिंग एंड स्टिचिंग देखने वाले हैं। तो ये देखिए डिजाइनर फैब्रिक पर फुल जो वर्क में फैब्रिक है ये हमारा, ये देखिए। तो इस पर हम पहले कटिंग करेंगे और फिर बाद में स्टिचिंग। तो ये देखिए लहंगा और ब्लाउज बनाने वाले हैं हम। तो पहले ब्लाउज का वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे, फिर नेक्स्ट टाइम लहंगा बनाना है तो उसका वीडियो भी हमें आपके साथ शेयर करना है। तो ये देखिए दो मैंने ये लाइनिंग की पीस यहाँ पर ली है, क्योंकि एल्बो स्लीव बनानी है इसमें, तो एक भी छोटा पीस आता है थोड़ा, तो हमारी दो पीस यहाँ पर लगेंगे। तो सबसे पहले देखिए मैं बैक पार्ट पर कटिंग करूँगी। बैक हुक ब्लाउज बनाएंगे हम, बैक ओपन। तो ये देखिए जितना भी लंबाई लेनी है उसमें एक इंच प्लस कर लें। तो मुझे ये देखिए साढ़े तेरह इंच तैयार रखनी है, तो साढ़े चौदह इंच पर मैं यहाँ पर इसमें मार्क कर लूँगी। तो सबसे पहले नीचे आप बिल्कुल कपड़े को बराबर कर लें, छोटा बड़ा ना रखें। तो मैं नीचे से इसको कटिंग करके बिल्कुल बराबर कर लेंगे नीचे से। देखिए अब ये देखिए मेजरिंग टेप को इस तरीके से रखेंगे साढ़े चौदह इंच पर, दो जगह इस तरीके से निशान लगाएंगे और शोल्डर लाइन हम यहाँ पर ड्रॉ करेंगे। तो एक स्ट्रेट लाइन यहाँ पर हमने बना दी है शोल्डर लाइन। यहाँ पर ही देखिए मैं हाफ इंच का मार्जिन रख रही हूँ हुकाई की पट्टी के लिए, क्योंकि बैक हुक में हम यहाँ पर मार्जिन रखेंगे, तो मार्जिन आप ज़रूर रखिए। और शोल्डर ये देखिए डीप नेक हम बनाएंगे ये, तो पाँच इंच मैंने शोल्डर रखा है, साढ़े पाँच इंच हम यहाँ पर आर्मोल रखेंगे। सीने का चौथा भाग मैं यहाँ पर लगा रही हूँ आठ इंच पर, बत्तीस साइज का ब्लाउज है, दो इंच मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा मार्जिन का रख रही हूँ। प्रिंसेस कट है इसलिए हम थोड़ा एक्स्ट्रा यहाँ पर रख रहे हैं। इसका हाफ करेंगे और यहाँ पर आर्मोल बैक साइड का राउंड लगा देंगे, सेफ हम यहाँ पर बना देंगे। बैक बिल्कुल सिंपल है, जिस तरीके से फोर टक्स कटोरी ब्लाउज वगैरह में कटता है सेम उसी तरीके से हमें बैक पार्ट को कट करना है। ये देखिए मैं यहाँ पर साढ़े दस इंच पर निशान लगाऊंगी, डीप हम रखेंगे साढ़े दस इंच, नीचे से थोड़ा सा मैं इसको तो ब्रॉड रखूंगी इस तरीके से। तीन इंच पर निशान लगाया, ऊपर मैंने दो इंच इसकी चौड़ाई रखी है, तो सवा दो पर हमें तैयार मिल जाएगा ये। और इस तरीके से राउंड शेप हम यहाँ पर बना देंगे। आप अपना जो भी मन चाहे शेप यहाँ पर दे सकते हैं। तो ये देखिए हल्का सा ऊपर तिरछा इस तरीके से ले जाएं, इससे शोल्डर भी बिल्कुल डाउन नहीं होते। और यहाँ पर हम थोड़ा सा शोल्डर डाउन करेंगे नेक की साइड में, क्योंकि डीप नेक है। बैक साइड में मैं कोई टक्स यहाँ पर नहीं रखूंगी, इसलिए जितना हमारा कमर का चौथा भाग है वो हमें लेना है और एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए आप चाहें तो इस तरीके से रख सकते हैं, तो उसी उसको भी आप इंक्लूड करें साथ में। तो ये देखिए बैक साइड फ्लैट होता है हमारा और जो पूरा वर्क में ये फैब्रिक है, अगर हम टक्स देंगे तो बैक साइड में कपड़ा उठा उठा होगा और रिंकल्स आएँगे, इसलिए मैंने बैक साइड में कोई टक्स यहाँ पर नहीं लगाई है। और इस तरीके से कटिंग कर लेंगे बैक पार्ट की। बहुत आसान होता है प्रिंसेस कट ब्लाउज में, ज़्यादा कोई कठिन नहीं होता। एक दो बार आप अच्छे से समझ लें कि किस तरीके से टक्स लेनी होती है, कैसे हमें कटिंग और स्टिचिंग करनी होती है। तो वीडियो को आप स्किप ना करें, ध्यान से देखिए। अब ये देखिए बंद वाली साइड मैंने अपनी साइड ले ली है। अब हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो बैक को इस तरीके से लेंगे और यहाँ पर हमें रखना है। आप पहले अच्छे से एडजस्ट कर लें। देखिए अब हमें आर्म होल साइड ये देखिए हमें चौथा भाग लेना होता है चेस्ट का, और यहाँ पर जैसे दो इंच हमने एक्स्ट्रा रखा था तो यहाँ पे हमें ज़्यादा एक्स्ट्रा रखना है तीन इंच। तो हमारा ये यहाँ पर कवर नहीं हो पा रहा, इसलिए हमें इसको नीचे उठाकर रखना है। इसलिए आप पहले ये देखिए हमारा यहाँ पर कम है, हाफ इंच आ रहा है, इसलिए मैं इसको नीचे यहाँ पर इस तरीके से रखूंगी। और जो हुकाई का मार्जिन है उसको हम माइनस कर देंगे यहाँ पर। ये देखिए जैसे मैंने किया है, एक बार इस तरीके से शोल्डर की आर्म होल की मार्किंग कर लें, एक आइडिया ले लें आप मार्किंग करके, भाई यहाँ पर हमें इस तरीके से लेना है। फ्रंट पार्ट को मैं एक इंच एक्स्ट्रा यहाँ पर रखूंगी बैक पार्ट से। ये देखिए तो इस तरीके से मार्किंग कर लिए, जो भी मार्किंग की नीचे उस पर स्ट्रेट लाइन बना लेंगे लंबाई वाली पर। अब आप देखिए पहले आप शोल्डर हम देखते हैं शोल्डर पाँच इंच है, अगर कम ज़्यादा रहता है तो आप उसको सही कर लें। तो इस तरीके से मार्क करके देखिए शोल्डर पर लाइन बना लेंगे, आर्म होल की साढ़े पाँच इंच, ये देखिए, और साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाकर एक स्ट्रेट लाइन बना लेंगे इस तरीके से। अब हमें एग्जैक्ट मार्किंग करनी है, दो इंच हमें नेक की चौड़ाई रखनी है और यहाँ पर ये देखिए साढ़े सात इंच में डीप रखूंगी फ्रंट का, और नीचे से ढाई इंच, ऊपर से हमने दो इंच रखा है। ये देखिए पाँच सेफ हम यहाँ पर बनाएंगे। अब ये देखिए हमारा ये जो शोल्डर लाइन है उसे थोड़ा सा नीचे नेक जा रहा है, अगर इसके बराबर आता ये नेक तो हमारा ये फैलता नहीं, और इसलिए हमने यहाँ पर एक इंच की गोलाई रखी है। देखिए क्योंकि ये काफ़ी हमारा नेक नीचे की साइड हम कट करेंगे, थोड़ा जो हमारी चेस्ट लाइन है उससे नीचे जा रहा है हमारा फ्रंट का। और ये देखिए मैंने मार्किंग करी है यहाँ पर नौ इंच पर और दो इंच एक्स्ट्रा रखा है। एक इंच हमने प्रिंसेस कट की जो टक्स लेंगे उसके लिए एक्स्ट्रा रखा है, तो आठ इंच हमारा चौथा भाग होता है, मैंने एक इंच एक्स्ट्रा रखा है नौ इंच पर। और इस तरीके से गले की सेफ यहाँ पर लगा देंगे।
ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो इसी तरीके से हमें मार्किंग करनी है एक एक पॉइंट को ध्यान में रखते हुए। टक्स पॉइंट लगाएंगे साढ़े नौ इंच है तो हम दस इंच पर यहाँ पर निशान लगाएंगे। ये देखिए हाफ इंच ऊपर हमारा शोल्डर जॉइंट में चला जाएगा। अब मैं यहाँ से सवा तीन इंच पर निशान लगाऊंगी जो मेन टक्स है उसके लिए, और उस मेन टक्स की चौड़ाई हम यहाँ पर रखेंगे तीन इंच। ये देखिए इस तरीके से हाफ इंच हम इस यहाँ पर निशान लगाएंगे और ढाई इंच हमारा आगे की साइड रहेगा। इस तरीके से मार्किंग करनी है। टक्स पॉइंट पर जो हमारा एपेक्स पॉइंट है उस पर भी सीधी मार्किंग कर लें, और जैसे नीचे हमने सवा तीन इंच रखा था तो यहाँ पर हमें हाफ इंच बढ़ा देना है और इस तरीके से लाइन को बना देना है। हाफ इंच पे इस तरीके से लेंगे हम अंदर की साइड और ढाई इंच पर। आप चाहें तो इस तरीके से दो इंच ऊपर लेते हुए इस लाइन को मिला लें या स्ट्रेट भी आप बिल्कुल मिला सकते हैं। थोड़ा सा हमें पॉइंट नहीं लेना है, यहाँ पर हल्का सा कर्व देना है। ये देखिए थोड़ी सी गोला यहाँ पर आप लगा लें। और अब प्रिंसेस कट की जो डार्ट है ऊपर हम सेप देते हुए इस तरीके से इसको मिला देंगे। अभी हमें जो इसका आर्म होल है उस पर कटिंग नहीं करनी, हमें बढ़ाकर कटिंग करनी है ऊपर की साइड। जो अलग से मैंने एक मार्किंग और करी है आर्म होल की, उस पर हमें कटिंग करनी है। तो अब आप ये देखिए इसको हल्का सा इस तरीके से आप राउंड कर लें, बिल्कुल यहाँ पर आपका पॉइंट नहीं आना चाहिए। और अब ये देखिए सात इंच हमारा कमर का, तीन इंच हमने ये डाट का लिया है वो हमारा आना चाहिए। तो तीन इंच इस तरीके से और दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन जो हमने रखा है सभी पार्ट्स में। तो इस तरीके से टोटल मार्किंग हमने यहाँ पर कर ली है। अब लाइन इस तरीके से बना देंगे। इस तरीके से हमारा जो फ्रंट पार्ट है वो बढ़ जाता है। तो ये देखिए मार्किंग आपको यहाँ पर करनी है। आपकी जो उधर वाली जो लाइन है मेन टक्स की वो बिल्कुल उस तरीके से आना चाहिए। यहाँ पर हमें इसको थोड़ा सा माइनस कर देना है। ये देखिए इस तरीके से एक इंच हमारा यहाँ पर माइनस यहाँ पर हो जाएगा। और अगर मेन डार्ट आप नहीं डाल रहे हो, फ्रंट ओपन है आपका, तो आप ये वाली जो बीच वाली टक्स है इसको आप स्किप भी कर सकते हो। बट अगर आपका फ्रंट पैक है ब्लाउज तो आपको ये वाली टक्स डालनी ही पड़ेगी। इसी से अच्छे से पफ बनता है, फिटिंग अच्छे से आती है और नेक भी उठता नहीं है बीच में से, नहीं तो नेक की जो पाइप है ना वो उठी उठी रहती है। तो ये देखिए हमने इस तरीके से कट कर लिया है, जो भी मार्किंग करी है। अब आप देखिए आर्म होल पर हम इस पर कटिंग करेंगे। बाद में हम ये जब प्रिंसेस कट वाली डार्ट बना लेंगे और इसको अटैच कर लेंगे मेन फैब्रिक पर, तब कट करेंगे।
अब ऊपर वाला जो हमने एक इंच का रखा था टक्स, ये देखिए प्रिंसेस कट, तो इसको भी हमें मार्क करना है, हाफ इंच इधर और हाफ इंच इधर। और इस तरीके से डॉट डॉट बनाते हुए इस टक्स को भी बना लें, क्योंकि इसको भी हमें माइनस करना है। यहाँ पर लाइन के अंदर अंदर आप कटिंग करें। हमने जो भी हमारा माइनस हो रहा है सारा हमने पे जो फैब्रिक पर ऐड करके ही लिया है, इसलिए हमारा कुछ भी यहाँ पर शॉर्ट नहीं पड़ेगा, इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखें। अगर आप पेपर कटिंग करते हैं तो पेपर पर कटिंग करने के बाद फैब्रिक पर एक्स्ट्रा मार्किंग कर लें। हमने डायरेक्ट कपड़े पर कपड़े में एक्स्ट्रा लेके और मार्किंग कर लिए। तो ये देखिए नेक पर कट लगा लेंगे और इस तरीके से ये फ्रंट पार्ट के भी हमारी कटिंग हो गई है। अब हम ये देखिए बैक पार्ट को लेंगे और बैक पार्ट का आर्म होल यहाँ पर मेजर करेंगे। तो देखिए मेरा साढ़े सात इंच आ रहा है और एक्स्ट्रा हमने दो इंच रखा है। तो इसी तरीके से हमें स्लीव को कट करना है। तो स्लीव के लिए मैं ये दूसरा लाइनिंग का फैब्रिक लूँगी, क्योंकि उसमें शॉर्ट स्लीव तो हमारी बन जाती है बट लॉन्ग स्लीव यहाँ पर नहीं बनेगी एल्बो। अगर आपके ज़्यादा साइज है जैसे थर्टी सिक्स एट है तो आप इसको डबल करके दोनों स्लीव काट सकती हैं। मैं ये देखिए यहाँ से फोर फोल्ड कर लूँगी, मेरा थोड़ा सा जॉइंट आएगा इसलिए मैं ज़्यादा फैब्रिक यहाँ पर ख़राब नहीं कर रही हूँ। इस तरीके से फोर फोल्ड कर लिया है। नीचे से बिल्कुल बराबर कर लें कपड़े को, छोटा बड़ा है तो कट कर लें। ये देखिए इस तरीके से स्लीव मुझे साढ़े नौ इंच रखनी है तो मैं साढ़े दस इंच पर निशान लगाऊंगी। जितना भी आपको रखना है उसमें एक इंच आप एक्स्ट्रा, ये देखिए साढ़े नौ इंच, और इस तरीके से सीधी लाइन यहाँ पर बना लेंगे। कैप हाइट के लिए मैं यहाँ पर रख रही हूँ साढ़े तीन इंच और इस तरीके से जो साढ़े सात इंच हमारा आया था उस पर मार्क आपको इस तरीके से कर लेना है। और दो इंच हमारा थोड़ा सा कम पड़ रहा है तो एक छोटी सी पट्टी जॉइंट हो जाएगी, तो वो सिलाई करेंगे उस वक्त जॉइंट कर लेंगे, इसलिए मैंने, और वो भी हमारा सिलाई मार्जिन में अंदर की साइड दब जाएगा। तो देखिए बैक आर्म होल की सेफ इस तरीके से लगा देंगे, सेफ हम स्लीव की। अब इसको एक बार मेजर करेंगे, साढ़े सात इंच आना चाहिए हमारा फिटिंग पॉइंट। तो ये देखिए सवा सात आ रहा है, थोड़ा सा हमारे आगे जाएगा ये इतना सा। तो इस तरीके से परफेक्ट जो आर्म होल है ब्लाउज के जो फ्रंट और बैक पार्ट का, तो उस हिसाब से लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर साढ़े चार इंच गोलाई है तो मैं पाँच इंच यहाँ पर रखूँगी। जो वर्क वाले फैब्रिक होते हैं तब हम उनमें फिटिंग का टाँका लगाते हैं तो वो थोड़ा सा टाइट हो जाता है, इसलिए पॉइंट टू फाइव के समथिंग आप एक्स्ट्रा लेके चलें तब उसकी फिटिंग बिल्कुल सही आएगी। तो ये देखिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा मैं यहाँ पर जॉइंट कर लूँगी, तो जो कपड़ा हमारा निकलता है कटिंग में वही मैंने यहाँ पर पिन से अटैच कर लिया है। जब सिलेंगे तो साथ साथ इसको अटैच करके और कट कर देंगे। फ्रंट आर्म होल की शेप इस तरीके से बना लेंगे, बट मैं अभी यहाँ पर कटिंग नहीं करूँगी क्योंकि जो एक्स्ट्रा थोड़ा सा कपड़ा हमारा इसमें ऐड होगा उसको ज्वाइंट करने के बाद मैं कट करूँगी।
तो इस तरीके से देखिए लाइनिंग पर कट हमारी कर लिया हमने। अब हम इसको मेन फैब्रिक पर कट करेंगे सेम इसी तरीके से। तो देखिए मैंने मेन फैब्रिक पर भी इसको कटिंग कर लिया है। अब सिलाई स्टार्ट करेंगे कि किस तरीके से हमें इसको सिलना है। एक ही वीडियो में आप कटिंग एंड स्टिचिंग कंप्लीट देख रहे हैं, इसलिए थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाएगा, बट आपको पूरा अच्छे से प्रिंसेस कट ब्लाउज सीखने को मिलेगा कि किस तरीके से हमें प्रिंसेस कट ब्लाउज बनाना है। तो ये देखिए बैक पार्ट हम लेंगे और जो भी नेक की शेप थी हमारी राउंड, उस पर हम सिलाई यहाँ पर अटैच कर लेंगे। कोई हम कैनवास यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि इस फैब्रिक में ऑलरेडी कैनवास लगा हुआ है। अब कट कर लेंगे देखिए, तो कहीं से फैब्रिक हमारा सिकुड़ेगा नहीं, इसलिए डायरेक्ट आप लाइनिंग पर बना सकते हैं। छोटे छोटे कट लगा लेंगे देखिए राउंड शेप में, इसको पलट देंगे और जो लाइनिंग की साइड एक प्रेस स्टिच यहाँ पर लगाएंगे ताकि कपड़ा का दबाव लाइनिंग की साइड हो जाए और फिनिशिंग के साथ नेक हमारा पलटा जाए। अब इसको इस तरीके से अंदर की साइड पलट लेंगे। डोरी पाइपिंग मैं यहाँ पर लगाऊंगी तो वो अलग से बनाकर लगाने वाले हैं। ये देखिए इस तरीके से बैक पार्ट तैयार कर लिया है। पिन लगाकर चारों तरफ हम इसमें सिलाई लगा लेंगे और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको कट करके तैयार कर लेंगे बिल्कुल फिनिशिंग के साथ बैक पार्ट को। तो ये देखिए चारों तरफ सिलाई लगा ली है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को भी हमने यहाँ पर कट कर लिया है। टक्स हमने यहाँ पर नहीं लगाई है, मैंने आपको कटिंग करते वक्त बताया था। तो दूसरा पार्ट भी हमने यहाँ पर तैयार कर लिया है। अब हम इसमें हुक आई की पट्टी जॉइंट करेंगे। तो ये देखिए हुक की जो पट्टी है वो मैं लाइनिंग के फैब्रिक में यहाँ पर रखूँगी। ये देखिए थोड़ा सा ऊपर पट्टी को बढ़ाकर रखें और फिर जितना हमने मार्जिन कटिंग में छोड़ा था उतना मार्जिन को कवर करते हुए ये देखिए सिलाई लगा देनी है। आगे की साइड से इस तरीके से पलटिए और एक ऊपर से प्रेस स्टिच लगाते हुए अंदर की साइड पट्टी को फोल्ड कर दें कर देंगे। हुक आई की पट्टी में साइड अगर आप दूसरी साइड लगाना चाहते हैं हुक की पट्टी तो लगा सकते हैं, या आप पर डिपेंड करता है, बट 90% जो पट्टी है इसी साइड लगती है हुक की। अब आई की पट्टी हम लगाएंगे तो पट्टी को आई की जो पट्टी रखी है उसमें मेन फैब्रिक और लाइनिंग दोनों हमने अटैच करे हैं। और इसका जो मेन फैब्रिक है वो साइड में जो वर्क वाला फैब्रिक होता है, साइड में जो प्लेन फैब्रिक होता है वो मैंने यहाँ पर लिया है।
क्योंकि वो ब्लाउज जब पहनेंगे तो ये अंदर की साइड भी फोल्ड होगा, तो वो जो वर्क वाला फैब्रिक होता है उस पर थोड़ी प्रॉब्लम करता है पहनने में, इसलिए इस तरीके से हमने इस फैब्रिक को यहाँ पर लिया है। अगर आपके ऐसा प्लेन फैब्रिक नहीं होता है तो आप लाइनिंग का भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये अंदर की साइड दब जाता है, ये दिखता नहीं है, इसलिए अच्छे से ऐसे पलट लें और इसकी जो किनारी किनारी से सिलाई लगा लें। ये आई वाली पट्टी है हमारी। अब ये देखिए ऊपर से डबल सिलाई लगाकर हमने इसको अच्छे से बना लिया। देखिए दोनों को इस, इस तरीके से ये ऊपर नीचे आ जाएंगे। कितना परफेक्ट हमारा राउंड नेक बना है यहाँ पर। अब हम फ्रंट पार्ट को लेंगे। देखिए बैक पार्ट हमारा यहाँ पर बन चुका है। बैक पार्ट में बस नीचे हमें पट्टी लगानी है, कमर पट्टी, वो हम बाद में लगाएंगे जब हम शोल्डर जॉइंट करेंगे। आगे पीछे का दोनों बिल्कुल बराबर से मार्किंग करते हुए, ताकि छोटा बड़ा ना रहे। नेक की जो भी शेप है उसके ऊपर इस तरीके से सिलाई लगा लें। ये देखिए जैसे मैं यहाँ पर लगा रही हूँ, जो इसका सीधा वाला भाग है अंदर की साइड रखा है हमने मेन फैब्रिक का, इस तरीके से कट कर लेंगे नेक को, थोड़ा थोड़ा सा मार्जिन रखते हुए, और बीच में कट लगाएंगे ताकि इसकी जो पान शेप है एकदम क्लियर आए। और छोटे छोटे कट लगाकर इसको पलट लेंगे। पलटने के बाद ये देखिए ये वाला जो मार्किंग है वो भी आपको अच्छे से गहरी बना लेनी है दोनों साइड से। जो हमने सेंटर वाली मार्किंग करी थी ये प्लेट भी हमें डालनी है इसमें, लेकिन बट बाद में डालेंगे हम। पहले मेन फैब्रिक और लाइनिंग के जो प्रिंसेस कट वाले पार्ट है उनको ज्वाइंट करेंगे, और वो क्यों करेंगे मैं आपको आगे बताती हूँ। पहले इस तरीके से पलट लें। ये देखिए जो नेक हमने अभी कट किया था छोटे छोटे कट लगाकर, मैंने इसलिए उसको थोड़ा डार्क किया क्योंकि अंदर की साइड चला जाएगा तो हमें जो मार्किंग थी वो दिखेगी नहीं, इसलिए मार्किंग को थोड़ा सा डार्क करके पलट लेते हैं हम। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से प्रेस लगा लें आप इस पर पलट के, ताकि बिल्कुल जो लाइनिंग है अच्छे से अंदर की साइड बैठ जाए। जहाँ से भी कपड़ा दब रहा है उसको इस तरीके से पिन से निकाल लें। तो देखिए बिल्कुल परफेक्ट आया है पान सिर्फ हमारा यहाँ पर। अब इसको इस तरीके से सीधा करेंगे और चारों तरफ हमें इसकी सिलाई नहीं लगानी है पहले। ये देखिए पहले हम इस पर किनारे से सिलाई लगाएंगे। अगर प्लेन फैब्रिक है आपका तो आप पाइपिंग के वक्त ही किनारे वाली सिलाई लगाएं, क्योंकि ओवर सिलाई यहाँ पर हो जाएगी तो वो भद्दी लगती है। बट मेरा ये पूरा वर्क में है तो इसमें कोई सिलाई दिखेगी नहीं, तो मैं पहले यहाँ पर ये ऊपर से सिलाई यहाँ पर लगा देती हूँ किनारे से, ताकि नेक अच्छे से बैठ जाए।
ये देखिए अब हमें जो इसके चारों तरफ एक्स्ट्रा फैब्रिक है लाइनिंग के अलावा मेन फैब्रिक, इसको कट कर देना है। बिल्कुल बराबर बराबर से इसको रखना है, क्योंकि हमें इस तरीके से इसमें जॉइंट लगाएंगे कि जो लाइनिंग का और मेन फैब्रिक का जो भी हमारा मार्जिन है, जॉइंट का जो पार्ट है वो अंदर की साइड चला जाएगा, बाहर की साइड बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। तो देखिए ये वाली पहले आप डार्क कर लें, क्योंकि हमें ये बाद में बनानी है। जब दोनों को हम जॉइंट कर लेंगे उसके बाद हमें ये बनानी है, बीच वाली ये सेंटर वाली इस तरीके से उठाएंगे और इसको बना लेंगे। अभी देखिए हमें किस तरीके से जॉइंट करना है वो आप देखिए। सबसे पहले लाइनिंग वाला पार्ट जॉइंट करेंगे, इस तरीके से रख लें। और ये भी जो हमारा प्रिंसेस कट वाला पार्ट है इसमें भी जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको भी हमें कट कर लेना है। तो देखिए इसके चारों तरफ जो भी एक्स्ट्रा है पहले टक्स पॉइंट का कट लगा लें और इस तरीके से पिन लगाते हुए जो भी एक्स्ट्रा है उसको कट कर लें दोनों पार्ट में। अगर अंदर की साइड आपको मार्जिन नहीं है, बाहर की साइड ही आप लेना चाहते हैं, तो पहले ये सारे पार्ट्स को लाइनिंग और मेन फैब्रिक को ज्वाइंट करके आप ज्वाइंट कर सकते हैं। अभी देखिए एक्स्ट्रा को हमने कट कर लिया है। टक्स पॉइंट पर इस तरीके से छोटे-छोटे कट लगा लेंगे। लाइनिंग को देखिए, पहले लाइनिंग को ज्वाइंट करेंगे तो इस तरीके से रखें पार्ट को। इस बात का ध्यान रखें कि सिलाई करते वक्त कि अंदर की साइड ये चला जाए, उल्टा ना ज्वाइंट कर लें। और आपको दोनों फैब्रिक में किसी को खींचना नहीं है, बिल्कुल ढीले हाथों से टक से टक्स पॉइंट को मिलाते हुए और सिलाई यहाँ पर लगा देनी है। टक्स पॉइंट को आप एपेक्स पॉइंट भी बोल सकते हैं, जो भी आप बोलना चाहें या जिसमें भी आप समझें। ये देखिए tucks point, apex point, dart point सब एक ही चीज़ है ये, इसलिए कंफ्यूज ना हो। सबका समझाने का थोड़ा तरीका अलग है बोलने का, बट चीज़ वही है। कोई तो इसको डार्ट पॉइंट बोलता है, कोई टक्स पॉइंट, कोई अपेक्स पॉइंट। ये देखिए अब मेन फैब्रिक को हमने इसी तरीके से सिल लिया है जैसे हमने लाइनिंग को सिला है। ये देखिए अब हम इसको, ये देखिए दोनों अंदर की साइड चले जाएंगे और इस तरीके से बिल्कुल फिनिशिंग के साथ आएगा।
और ये देखिए जब बीच वाली डार्ट भी हम यहाँ पर बना लेंगे, ये वाली सेंटर वाली, तो इसका पफ और भी अच्छे से क्रिएट होगा। बिना पैड, हमने इसमें कोई पैड का यूज़ नहीं किया है, उसके बाद भी ये बहुत अच्छे से फिटिंग में आएगा। अब ये देखिए दोनों हमने इस तरीके से जॉइंट कर लिए हैं। अब चारों तरफ से पहले लाइनिंग और जो मेन फैब्रिक है उसको अटैच कर लें। उसके बाद हमें एक साथ मिलाते हुए जो आर्म होल की जो गहराई देनी है फ्रंट पार्ट की, जो पहले हमने नहीं दी थी, वो हमें यहाँ पर लगानी है। तो ये देखिए पिन इस तरीके से चारों तरफ से हटा लें और नीचे से बिल्कुल बराबर कर लेंगे। और अच्छे से ये देखिए पहले आप यहाँ पर प्रेस लगा के एक एक पार्ट को सिलते जाएं और साथ के साथ उसमें हम प्रेस लगाते जाएंगे और इसमें हम आर्म होल की भी गहराई लगा लेंगे। तो इस तरीके से देखिए हमारा जो फ्रंट पार्ट है वो तैयार यहाँ पर हो जाएगा। बैक पार्ट को इस तरीके से रखेंगे, अगर कोई भी पार्ट छोटा बड़ा है तो उसको बिल्कुल बराबर कर लेंगे यहाँ पर कटिंग करते करके। ये देखिए अब हमने एक शोल्डर जॉइंट यहाँ पर कर लिया है। पूरे पार्ट हमारे यहाँ पर तैयार हो गए हैं। ये देखिए स्लीव भी हमने नॉर्मल स्लीव जो लाइनिंग और मेन फैब्रिक को अटैच करते हैं उस तरीके से मैंने यहाँ पर अटैच कर ली है। अब ये देखिए हमें शोल्डर यहाँ पर किस तरीके से जॉइंट करना है। मैंने डोरी वाली पाइपिंग यहाँ पर लगाई है, तो आप एक बार ध्यान से देखिए। पहले पाइपिंग को लॉक करना है आपको इस तरीके से, सुई बिल्कुल नीचे ले जाएं, पाइपिंग आगे पीछे ना हो, इसलिए हमें पहले पाइपिंग को एक जगह लॉक करके और फिर थोड़ा सा पक्का कर लेना है, लॉक लगा लेना है और फिर आगे इस तरीके से दो तीन बार आगे पीछे करते हुए लॉक लगा लें। और ये देखिए लास्ट में भी हम यहाँ पर लॉक लगा लेंगे। तो इस तरीके से शोल्डर का जॉइंट है बिल्कुल परफेक्ट आएगा। और ये देखिए बिल्कुल भी पाइपिंग हमारी आगे पीछे नहीं हुई है, देखिए एक सीध में हमारी यहाँ पर आई है। और अब ये देखिए अगर आपके पास इंटरलॉक है तो आप इंटरलॉक लगा सकते हैं, बट ये जो इसमें सीक्वेंस का वर्क है तो ये पहनने के बाद थोड़ा चुभता है, तो अगर आप इंटरलॉक नहीं करना चाहें और इस तरीके से लगाना चाहें तो देखिए ये भी एक बहुत अच्छा तरीका है चारों तरफ आपको लॉक करने का। तो ये देखिए मैंने दो इंच की पट्टी ली है, उसको इस तरीके से फोल्ड कर लिया है। और शोल्डर का जो जॉइंट है उससे भी हमें ऊपर ही सिलाई रखनी है, लगभग पॉइंट टू फाइव के समथिंग कवर करते हुए इसको इस तरीके से मोड़ देंगे अंदर की साइड और अब इस पर सिलाई लगा देंगे। दोनों शोल्डर मैंने इसी तरीके से जॉइंट किए, अभी मैं आपको दिखाऊंगी। तो बिल्कुल ये देखिए बिल्कुल अंदर की साइड हमारा सारा कवर हो गया है इसमें और इसका जो दबाव है वो बैक साइड रखेंगे और इस तरीके से सीधा कर लेंगे और जो पाइपिंग है वहाँ पर सिलाई लगाते हुए इसको बिल्कुल बैक साइड की साइड दबा के और सिलाई लगा देंगे ताकि इसका जो एक साइड ही रहे झुकाव, ये उठे ना। देखिए बिल्कुल एक साइड हो गया, कितने परफेक्ट शोल्डर यहाँ पर जॉइंट हुए हैं। आपको अगर ये तरीका अच्छा लगा तो आप ये ज़रूर ट्राई करें। अभी देखिए दोनों शोल्डर मैंने इसी तरीके से जॉइंट कर लिया। ये मैंने पहले कर लिया था और एक मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है कि किस तरीके से हमने शोल्डर यहाँ पर जॉइंट करे हैं। अभी देखिए हमें यहाँ पर स्लीव को अटैच करना है। तो ये स्लीव देखिए सिंपल स्लीव है, जैसे बस मैंने आगे इसमें लेस लगाई है गोटा पट्टी वाली। तो इसको अटैच करेंगे हम। तो पहले देखिए फ्रंट पार्ट अपनी साइड रखें और स्लीव को इस तरीके से ले लें। स्लीव में जो फ्रंट की गहराई है उसका ध्यान रखते हुए अटैच करना है। तो ये देखिए शोल्डर से सेंटर से सेंटर को ज्वाइंट करेंगे और पहले इस तरीके से खोल लें दोनों शोल्डर। अगर थोड़ा बहुत भी आगे पीछे है या कहीं भी ज़्यादा आ रहा है तो उसको कट करके बिल्कुल फिनिशिंग के साथ तैयार कर लें। अब हम इसमें जॉइंट करेंगे। तो ये देखिए इसको उठाएंगे और सेंटर से सेंटर का जो स्लीव का कट है उसको सेंटर पे रखते हुए सिलाई लगाएंगे। पहले सेंटर से लगाएं तो इससे क्या है कि जो भी एक्स्ट्रा स्लीव होगी आपकी वो आगे पीछे दोनों साइड से कट हो जाएगी। इस तरीके से जैसे मैंने इसमें बताया स्लीव को कट करना, तो कभी आपकी स्लीव छोटी नहीं पड़ेगी, हमेशा बिल्कुल सही आएगा उसका मेजरमेंट। और सिलाई में हम जॉइंट भी जब स्लीव को और मेन पार्ट को जॉइंट करते हैं तो आप बहुत ज़्यादा मार्जिन ना दबाएं, जितना हम कटिंग में रखते हैं हमें उतना ही दबा के चलना होता है। ये देखिए तो एक साइड से स्लीव हमारी यहाँ पर जॉइंट हो गई है, तो दूसरी साइड भी हम सेंटर से इस तरीके से उठाएंगे और जॉइंट यहाँ पर कर देंगे। ये देखिए दोनों साइड इस तरीके से जॉइंट हो गई है। अब एक सिलाई मैं यहाँ पर और लगा दूंगी, डबल सिलाई करके इसको अच्छे से पक्का कर देंगे। ये देखिए स्लीव हमारी यहाँ पर जॉइंट हो गई है और ये देखिए कितने अच्छे से ये शोल्डर जॉइंट पर स्लीव आई है हमारी, बिल्कुल परफेक्ट। ये देखिए तो इसी तरीके से हम दूसरी स्लीव भी यहाँ पर जॉइंट कर लेंगे। तो दोनों स्लीव जॉइंट कर लिए। अब हमें यहाँ पर फिटिंग का टाँका लगाना है लास्ट में। तो ये देखिए मेरी जो भी फिटिंग थी मैंने उसका यहाँ पर मार्क कर लिया है, उस पर हमें बिल्कुल सीधी सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए जो सेंटर की डाट थी वो भी मैंने यहाँ पर लगा ली है, उससे इसका लुक और जो फिटिंग है नेक बिल्कुल नीचे की साइड दबा रहेगा। अब हम फिटिंग पर जो भी मार्किंग की है उस पर ये देखिए हम सीधी सीधी सिलाई यहाँ पर लगा देंगे।
एक टाँका हमारा Sleeve की साइड से आएगा और एक टाँका नीचे कमर की पट्टी से आएगा जब हम इसमें टाँका लगाते हैं फिटिंग का। और ये जो जॉइंट है वो Sleeve की साइड होना चाहिए, ऊपर की साइड। ये देखिए नीचे की साइड ना रखें, इसका जो झुकाव है उसको ऊपर की साइड रखें और जहाँ जहाँ मार्किंग है उस फिटिंग पर हम मार्किंग यहाँ पर कर लेंगे। इसी तरीके से दोनों साइड हमें फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है और ब्लाउज को कंप्लीट कर लेना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर दोनों साइड में लगा लूँगी। एक साइड मैंने आपको अच्छे से दिखा दिया लगा कर, दूसरी साइड भी सेम तरीके से लगा लेना है। बिल्कुल इस तरीके से सीधा करते हुए एक सिलाई हमने सीधी लगाकर और इसको पलट लिया था ताकि अंदर के साइड पहनने पर वो चुभे ना। तो इस तरीके से दूसरी साइड भी लगा लेंगे। ये देखिए वीडियो हमारा कंप्लीट होता है। डोरी भी मैंने यहाँ पर लगा लिया। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। कोई भी चीज़ अगर आपको उसमें नहीं समझ आई तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thank you for watching.